गुड मॉनिंग केड्स, हाव यू आल, I know you all are fit and fine and doing your work with full interest तो बेटा अभी तक हमने देखो water से related picture talk कर ली है ना मैं हमने आपको integrated activity book में picture talk कर वाई ना उसमें water की importance बताई, water की uses बताए है ना और save करना भी बताया water को उसके बाद हमने कविता पानी भी की थी और आज मैंने आपको conversation question answers में water से related सारे conversation question answers करवा दिये है ना तो आज हम लोग water game खेलेंगे, तो देखे कैसे खेलेंगे water game See बेटा, water has no color, देखो इसमें कोई color भी है ना, transparent है and it has no shape, इसकी कोई shape भी नहीं होती इसको glass में डाला तो glass की shape का हो गया, देखो, इसको cup में डाल दिया, तो ये cup की shape का हो गया आज हमने water से related activity कर देखे, see I have some objects, इन में से कुछ heavy है, कुछ light है weight में, जो heavy होती है ना, वो water में sink कर जाते है, means droop जाते है और जो light weight के होएंगे, वो देखना ओपर float करेंगे water के ओपर, this is a toothbrush, toothbrush light होते है ना, weight में, देखो, water में ये float करेगा, floating ना, now see, spoon, spoon heavy होती है, sink कर लिए वो देखो, water में, see this lemon, lemon is heavy, sinking, and this capsicum, capsicum बहुत light weight होती है ना, देखो ये float करेंगे, floating, this toy, this is also heavy, sinking, tomato, floating, floating, bon, light होती है ना, bon, देखो, floating, one rupee coin, coin देखना, sink कर जाएगा, heavy होते है, sink कर जाएगा, heavy होते है, sink कर जाएगा, see, sink कर जाएगा, bangle, this is also heavy, sink कर, and this toy, this toy is light in weight, floating, अब देखो, आपकी integrated book में भी, same यही वाली activity है, page number 17, देखो, same activity है ना, इसमें भी, तो ये activity आपने ममा से घर पे करनी है, और मैम को भी send करनी है, इप्रस्टिंग लगी ना, water game आप सबको, मुझे पता था, आपको बहुत पसंद आएगी है ना, water से related experiments आपने भी अब करने है, ममा को कहने है, आपको glass में water डाल के देदी, ताकि आप उसका taste देख पाओ, उसका color देख पाओ है ना, चेलो बेटा, अब हम लोग प्यासा कव्वा कहानी रिवाइस करेंगे, एक कव्वा प्यासा था, घड़े में पानी थोड़ा था, कव्वा लाया कंकर, डाले घड़े के अंदर, पानी उपर आया, कव्वे ने पीया पानी, खतम हुई कहानी, बेटा, अच्छी लगी थी ये स्टोरी आपको न, मैम को पता है, आपने learn भी ये वाली स्टोरी फटा-फट से ही कर ली थी, बट मैम को ये नहीं पता कि किसको learn हो गई थी, किसको नहीं अभी learn हुई, तो आपने क्या करना है, आज ममा से ये वाली स्टोरी बोलते हुए न, एक audio recording करानी है, और आपने मैम को send करनी है, ओके?